उत्र परदेश के जीला मुरादाबाद के मजोला थाना शेत्र की चोरी की घटनाय रुकने का नाम नहीं ले रही है चोर घटनाओं को अंजाम देकर मोके से असानी से फरार हो जाते हैं ऐसी ही एक चोरी की घटना मजोला थाना के आबीद नगर उचा टीला से हमारे सामने आ रही है यहाँ चोरों ने एक डायरी को निशाना बनाया यहाँ डेरी से एक भैस को चुरा लिया गया और बाकी भैसों को जहर दिया गया जिससे दो पशों की मोथ हो गई है जानकारी के नुसार चार बदमाशों ने देर राट डायरी में घुसकर जंजीर तोड़कर एक मवेशी को चुरा कर अपने साथ ले गई बाकी बचे मवेश्यों को जहर दे दिया जिससे दो मवेश्यों की मोथ हो गई जिसकी सूचना पिडित ने पुलिस को दी, सूचना में उते ही पुलिस मोके पर पहुच गई CEO Civil Line ने जानकारी देते हुए बताया कि पिडित द्वारा मजोला थाना में तहरीर दी गई है मुकदमा दर्स कर लिया गया है, जल से जल आरोपे के खिलाफ कारेवाही की जाएगी कंप्लेंट करी आपने कोई मुझोला थाने में वी दी ओर जैनती पर पुलिस चौफी में दी यह अचारिया हूं, कोई नंबर आ गया है सो नंबर आई थी सो नंबर आका बसमों टहरी लिखवाका और चली गई आगे कोई जनवाई कोई अभी तागाई ना वहाँ से पाड़ी है ये थानाश ये तरह मजोला की घटना है इस दूरान ये देखा गया है कि ये रात की घटना है रात में एक कुछ व्यक्ति आते हैं कुछ अग्याद व्यक्ति है तीन से चार लोग हैं तो उन लोगों ने एक घर से एक भेंस को उसने उनने किसी टेंपू पर उठा के ले गए हैं और अन्य दो भेंसों को ये भी बताया गया है जो शेहनवाज है जो प्रार्थी हैं इनके तवारा ये भी बतायागे कि इन्होंने दो बैंसों को जहर दे दिया है और उनकी मृत्ती हो गई है तो इसी चीज के लिए हम लोगों ने मुकदमा पंजिकरत कराया है मुकदमा 380 और 439 दाराओं के अंदर पंजिकरत कराया गया है और आगे विवेजना चल रही है अंड़ सब्सक्राइब करें भन्ने वाद